ओके, तो चलिए आज के इस SolidWorks tutorial में हम Variable Pattern के बारे में समझेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, पूरा वीडियो आप लोग देखिएगा तो आपको सब नॉलेज हो जाएगा कि कैसे यूज किया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए मैंने एक प्लेट बनाया है और इस पर एक फ़ीचर है, ये होल कटिंग किया मैंने, ठीक है, इसी को फीचर कहते हैं। तो इसका जो डायमेंशन है मैं आपको शो कर देता हूँ, देखिए। ठीक है, ये जो डायमेंशन है ना, जो टॉप से इसकी डिस्टेंस फाइव एम एम है और लेफ़्ट साइड से फाइव एम एम, और इसकी चौड़ाई विड्थ टेन एंड लेंथ ट्वेंटी। ठीक है, जो कि मैंने इसको नेमिंग भी कर दिया है। देखिए टी डी लिखा है टॉप डिस्टेंस को, और यहाँ पे जो लेफ़्ट डिस्टेंस है इसको एल डी लिखा हूँ, और ऐसे ही इसको विड्थ और ये लेंथ है। ठीक है, तो ये हमारा फीचर है। अब क्या करना है हमें, वेरिएबल, Variable Pattern है उसको यूज़ कैसे करते हैं और कैसे इसको, इस पैटर्न को हम जो हमारे प्लेट है उसमें ड्रॉ करते हैं वो देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले Variable Pattern पे आते हैं। अब यहाँ पे सेलेक्ट करने को कह रहा है फीचर, तो फीचर यही है हमारा, तो इसको सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, ये हमारा फीचर सेलेक्टेड हो गया। अब सिंपल सा देखिए यहाँ क्रिएट पैटर्न टेबल का ऑप्शन आता है। अब इस पर अगर आप सेलेक्ट करते हो, ठीक है, तो यहाँ पे टेबल बन के आया है। अब यहाँ पे हमें जितने हमारे dimensions हैं, ठीक है, जिसमें हमको फेरबदल करके चेंजेस करके अपना जो फीचर है उसको ड्रॉ करना है, तो उसको सेलेक्ट करना होगा। तो सबसे पहले चलिए जो ये डिस्टेंस है इसको सेलेक्ट करते हैं, जो कि टॉप डिस्टेंस। देखिए ये टी डी नेम लिख के आया ना, टॉप डिस्टेंस। अब इसे सेलेक्ट करते हैं, ये है लेफ़्ट डिस्टेंस और ये है विड्थ एंड ये है लेंथ। ठीक है, तो ये हमारा चारों डायमेंशन आ गया। अब सिंपल सा हमें एक इंस्टेंस क्रिएट करना है। ठीक है, अगर हम जितना ये बनाएंगे उतना हमें अलग से इंस्टेंस क्रिएट करना पड़ेगा, इंस्टेंस। ठीक है, तो सबसे पहले एक क्रिएट करते हैं पहला, तो ये हमारा पहला हो गया। अब चलिए इसमें देखते हैं हमें कहाँ चाहिए ये। अब मैं ऐसे करता हूँ कि ये जो है ना हमारा, इसे डाउन साइड में मैं कॉपी करता हूँ तीन। तो सबसे पहले हमें कौन सा डिस्टेंस यहाँ चाहिए होगा, तो ये डिस्टेंस हमें चेंज करना पड़ेगा, जो कि फाइव एम एम है टॉप डिस्टेंस। तो ये टॉप डिस्टेंस है, इसको सेलेक्ट करते हैं, तो इसमें हम डाल देते हैं ये फाइव हो गया और ये जो लेंथ है ये टेन फिफ्टीन, तो यहाँ पे हम लेते हैं, चलिए ट्वेंटी फाइव लेते हैं, तो इसको ट्वेंटी फाइव एंटर करते हैं। ठीक है, अब अपडेट प्रीव्यू करेंगे तो देखिए ये यहाँ पे शो हो रहा है। अभी मैं सेलेक्ट करूँगा तो ये यहाँ आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा पहला हो गया। अब दूसरा एक और इंस्टेंस क्रिएट करते हैं और इसको देते हैं, ये ट्वेंटी फाइव यहाँ तक आया है। ठीक है, ट्वेंटी फाइव फिर प्लस टेन हो जाएगा थर्टी फाइव, और यहाँ पे चलिए फोर्टी फाइव, तो इसको हम देते हैं फोर्टी फाइव।
ये 45 हो जाएगा। अपडेट प्रीव्यू करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और एक हमें चाहिए होगा तो और एक इंस्टेंस क्रिएट करके इसको दे देते हैं 65, ये 65 हो गया। फिर चेक करते हैं तो यहाँ पे आ गया। तो ऐसे ही हमारा ये क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। अब हमें अगर कहीं और चाहिए, यहाँ कहीं पे चाहिए, तो चलिए ये जो हमारा ये है इंस्टेंस है और एक क्रिएट करते हैं ये, ठीक है, हमारा सातवां हो गया। अब यहाँ पे हमको चेंजेस करना है, ये जो कि 45 मैंने दिया था इसके लिए, ठीक है ना, तो इसमें डालते हैं 45, एंटर करते हैं। अब हमें ये जो डिस्टेंस है जो कि है लेफ़्ट डिस्टेंस, ठीक है, ये इसमें चेंजेस करना है, तो ये 45 दिया, चलिए इसको देते हैं, ये 5 हो गया और लेंथ है 20, 25, तो चलिए इसको भी 45 ही देते हैं। ये हो गया हमारा 45। आगे प्रीव्यू करते हैं, अपडेट प्रीव्यू, तो देखिए ये वाला था तो ये हमारा यहाँ पे आ गया है बन के, ठीक है ना। अगर हमको और कुछ चेंजेस करना है इसमें, जैसे कि इसका, इसकी विड्थ एंड लेंथ भी चेंज करनी है, तो यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। ये देखिए विड्थ है 10, तो इसको दे देते हैं हम 30। अब अपडेट प्रीव्यू करते हैं तो ये देखिए 30 आ जाएगा एम एम। अगर हमें इसकी लंबाई भी बढ़ानी है, जो 20 है इसको भी 30 करते हैं तो हमारा बड़ा बन, बन के आ जाएगा फीचर। तो यहाँ से हम डायमेंशन अपना अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे चेंज होगी वैसे ही हमारा यहाँ जो फीचर है वो बन के आएगा। और सिंपल सा क्या करेंगे, ओके करेंगे यहाँ पे, और कुछ भी चेंजेस नहीं करना है हमें, सेलेक्ट कर देना है। अब देखिए जो मैंने ये एक था और ये चारों मैंने बनाया, और जो कि डायमेंशन अलग है, डिस्टेंस भी अलग है, और ये बन के आ गया, ठीक है, इजीली। तो सिंपल सा है, आप और भी फीचर कैसे भी फीचर्स हो आप उसको बना सकते हो डिफरेंट डिफरेंट में, जो कि Variable Pattern यूज़ करके, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा कुछ खास है नहीं इसमें, सिंपल सा है, बस आपके पास परफेक्ट एक रेफरेंस होना चाहिए और डायमेंशन पता होना चाहिए, तो आप कर सकते हो ईजिली। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।